नमस्कार, Reena's food Corner में आपका स्वागत है। आज हम Medu Vada बनाएंगे। आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। एक कप उड़द दाल को रात भर भिगोया है। उसको अच्छी तरह से दो तीन बार पानी से धोने के बाद उसको छलनी से छान लिया है। अब इसे हम पीसेंगे। इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे, स्वादानुसार मिर्च डाल देंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक चम्मच जीरा। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे पीसेंगे। इसके लिए मुझे 100 एम एल पानी लगा है। इसे थोड़ा दरदरा पीसेंगे, किसी बाउल में निकाल लेंगे। आधा चम्मच हल्दी डाल देंगे। आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर भी डाल लें। वन फोर्थ चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे। इसे मिला लेंगे और खूब फेंटेंगे। हम इसे इतना फेंटते हैं कि जब इसको थोड़ा सा पार्ट लेके पानी में चेक करते हैं तो ये पेस्ट ऊपर आ जाता है। तो इसका जब हम Medu Vada बनाते हैं तो ये बहुत ही अच्छा बनता है। देखिए, पानी में डालने के बाद ये ऊपर आ गया है। बैटर हमारा परफेक्ट हो गया है। इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे। इसे मिला लेंगे। हाथ में पानी लगा करके बैटर लें और उसे उंगली में पानी डाल करके छेद करें और कढ़ाई में डाल दें। एक कढ़ाई में तेल लेंगे, इसमें हम बड़ा डालेंगे। केयरफुली हमें कढ़ाई में डालना है। मीडियम फ्लेम पर हम इसे डीप फ्राई करें गोल्डन ब्राउन होने तक। एक एक करके हम इसमें Medu Vada का बैटर डालेंगे। एक साथ ज़्यादा ना डालें। जब हम तलते हैं तो बड़ा खुद भी ऊपर आ जाता है। तेल को रोटेट करें। एक एक करके इसे हम पलट लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने पर इसे निकाल लेंगे। इसी मेथड को फॉलो करते हुए सेकेंड बैच का बड़ा तलेंगे। ऐसे ही सारे तल लेंगे। इस बड़ा को हम सांभर के साथ खा सकते हैं। यदि आपको दही के साथ पसंद है तो दही बड़ा के रूप में भी खा सकते हैं। Medu Vada बनके तैयार हो गया है। आप इसे सांभर के साथ सर्व करें, जिसे हम लोग sambhar vada भी कहते हैं।
तो यह था मेंदू बड़ा बनाने का आसान तरीका। आप इसे बनाएं और अपना अनुभव Reena's food Corner में कमेंट करें। अगर आपको ये recipe पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर भी करें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe करें और bell icon दबाएं। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.